तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी सूजी मसाला पास्ता बनाने की Recipe. पास्ता तो सभी को बहुत पसंद होता है और साथ में अगर पास्ता हेल्दी भी हो तो बहुत ही अच्छी बात है। तो आज हम यहाँ पे सूजी का पास्ता बनाएँगे। तो हमने यहाँ पे यिप्पी नूडल्स का एक पैकेट लिया है। तो यिप्पी नूडल्स का हमने Tricolor पास्ता लिया है जो 100 परसेंट सूजी है और इसके साथ में हमें इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन के अंदर हमने पानी ऐड कर दिया। यहाँ पे हमने सबसे पहले जो हमारे सूजी पास्ता थे उसको ऐड कर दिया, मसाला डाल दिया और ये हमारे जो पास्ता है बिल्कुल रेडी हो जाते हैं। इनको बनाने के लिए सिर्फ यहाँ पे पाँच मिनट लगते हैं और इतने में जो पास्ता की Recipe है बिल्कुल रेडी हो जाती है। यहाँ पे जो हमारे Tricolor पास्ता है इनको बनाना बहुत ही आसान है। ये Recipe हमारी पाँच से दस मिनट में बनके तैयार हो जाती है और इसके अंदर आप थोड़ी सी वेजेस भी ऐड कर सकते हैं, बट अगर आप प्लेन बना रहे हैं तो ये प्लेन भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। यहाँ पे हमारी इंस्टेंट सूजी पास्ता की जो Recipe है वो बन के रेडी हो गई है और अगर आपने अभी तक यहाँ पे Tricolor यिप्पी के पास्ता ही जो है ट्राई नहीं किए हैं तो आपको एक बार तो ज़रूर ट्राई करना ही चाहिए। ये Recipe बहुत ही टेस्टी है और बच्चों को तो ये पास्ता बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं। ये बहुत ही खिले खिले बने हैं, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं खाने में। एक बार इस Recipe को ज़रूर ट्राई करें। आज की वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और इसी तरीके की वीडियोस के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। मेरे साथ यहाँ पे आप इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हैं और इसी तरह से आप अगर अभी तक मेरे साथ इंस्टाग्राम पे नहीं जुड़े हैं तो मेरी इंस्टाग्राम की आईडी है madhukirasoi और आप मुझे यूट्यूब पर भी सब्सक्राइब करें madhukirasoi।